प्रिय मित्रों, CMPC YouTube चैनल पर आपका स्वागत, अभिनंदन। देखिए, आपके एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक आ गए हैं और आपको लगभग जिला भी आवंटित हो चुका है। आपका रोल नंबर यानी आपका एग्ज़ाम सेंटर किस डिस्ट्रिक्ट के अंदर होगा। तो अभी हमारे पास में जो टाइम बचा है उस टाइम के हिसाब से मैं आज आपको ये जो आपको दिख रही है 11th क्लास की मैथ्स की बुक और पार्ट सेकेंड और ये है पार्ट फर्स्ट, ठीक है, 11th क्लास की। आज इन दोनों बुक में से एक मैं क्विक रिवीजन आपको कहाँ से क्या-क्या चीज़ें याद रख के जाना है और क्या-क्या पढ़ के जाना है, ठीक है, वो चीज़ें मैं आज इसके अंदर ले लेता हूँ ताकि आपको एक बार देखने में आसान रहेगी कि कहाँ से क्या छोड़ना और क्या पढ़ना। तो लीजिए मैं स्टार्ट करता हूँ बिना किसी औपचारिकता के। सबसे पहले पार्ट फर्स्ट के अंदर मैथ्स के अंदर जो चीज़ें आपको स्टडी करनी है ख़ास तौर से मैं उनको ले रहा हूँ। फर्स्ट चैप्टर के अंदर है हमारा सेट जो है, और इसके अंदर सबसे पहली बात है समुच्चय और उसका निरूपण, रिक्त समुच्चय, परिमित अपरिमित समुच्चय, समान समुच्चय, उप समुच्चय, घात समुच्चय, सार्वत्रिक समुच्चय, वेन आरेख और समुच्चय का पूरक। और ये लास्ट जो है दो समुच्चयों के सम्मिलन और सर्वनिश्चय यानी कि यूनियन और इंटरसेक्शन। अब इसके अंदर आपके जो जो इसमें से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक तो इसके अंदर रिक्त समुच्चय पर पूछा है, और रिक्त समुच्चय सीधी सीधी बात अपन जानते हैं कि उसके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं होता, वो रिक्त समुच्चय होता है, ठीक है। फिर इसके अंदर जो बात आती है, सीधी सीधी बात करें परिमित और अपरिमित, आप जानते हैं परिमित समुच्चय जिसके अंदर एलिमेंट्स की जो नंबर ऑफ एलिमेंट होते हैं वो सीमित होते हैं, अपन काउंट कर सकते हैं, और अपरिमित वाला जिसमें अपन, अ, असीमित एलिमेंट होते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर एक प्रश्न आ रहा है, अ, समान समुच्चय का। देखिए इसके अंदर यहाँ हम गलती नहीं कर दें, समान समुच्चय का यानी कि इक्वल सेट, इसके अंदर क्या होता है कि समुच्चय ए और बी समान कब कहलाएंगे, जबकि उनके अवयव जो है तथ्यतः समान हो, ठीक है। जैसे set A equal to one two three four दे रखा, तो सेट बी में भी आपके ये के यही एलिमेंट है, यहाँ नंबर ऑफ एलिमेंट की बात नहीं कर रहा है, आपको ये ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो ये समान समुच्चय कंफ्यूज नहीं होगा आप, one one two two three three four four यानी आगे पीछे हो लेकिन एलिमेंट एग्जैक्टली वही हो, तो वो इस तरीके से आपको समान समुच्चय के बारे में जानकारी होनी चाहिए। फिर इसके अंदर मैं बात करूं, देखिए यहाँ पर उपसमुच्चय, उपसमुच्चय के बारे में आपको पता ही है।
कि किसी भी सेट के अंदर आपको ध्यान है कि जैसे मान लो कोई सेट दे रखा है ए बी सी, तो इसके अंदर नंबर ऑफ, अ, सबसेट्स क्या होंगे, वो हो जाएंगे आपके, अ, चलो मैं डायरेक्ट लिख लेता हूँ टू पावर एन, है ना, और एन यहाँ पर कितना है थ्री, तो इसके अंदर आपके पास कुल कितने सबसेट हो जाएंगे आठ। ठीक है, ये आपको इसके अंदर समझ लेना है। और फिर इसके अंदर आता है एक टॉपिक कहलाता है, जैसे ये जो बात है, मान लिया जाए कि सेट आपका ए ये है और B equal to one two है, तो हम कहते हैं कि बी सबसेट ए, बी जो है इसका ए का सबसेट है, तो फिर इसको अपन क्या कहेंगे, ए को, ए कहलाता है अधिसमुच्चय, ध्यान रखना है ना, ये आपको ध्यान रखना होगा, बस इसके अंदर और कुछ भी नहीं है। और फिर बात आती है इसके अंदर जो अंतराल वाली, अंतराल आपको पता ही है चार तरह के होते हैं, ये ए बी जिसमें ए और बी शामिल नहीं है, ए बी इसके अंदर दोनों शामिल है और अंदर की सारे एलिमेंट्स, ये आपका ए शामिल है बी नहीं है और बीच के सारे एलिमेंट कम है। ऐसे ही ए बी में इसके अंदर बी शामिल है ए नहीं है, ठीक है, और बीच के सारे एलिमेंट्स है। तो ये आपको इसकी जानकारी है। फिर बात आती है घात समुच्चय, पावर सेट। पावर सेट क्या होता है, यानी जो आप सब सेट बनाते हो, ठीक है ना, ये एक तरह से सेटों का सेट है, ठीक है ना। अब power set of A equal to आपका ये यानी पावर सेट कहलाएगा, यानी ए के जितने भी उप समुच्चय होंगे सबसेट्स, वो उनका सेट जो होगा वो पावर सेट होगा, ठीक है। सार्वत्रिक समुच्चय आप जानते हैं, ठीक है। फिर इसके अंदर अपन बात करें वेन आरेख, इसके अंदर कोई विशेष बात नहीं। एक आपको ये चीज़ें ध्यान में हो कि A union B equal to B union A अपन जानते हैं, A union B union C आप जानते हो, और इसके अंदर सबसे खास है ये फोर्थ वाला A union A equal to A, ये कहलाता है वर्ग सम नियम या फिर आइडेम्पोटेंट रूल। तो ये अपने को ध्यान में रखना। सेम ऐसे ही इंटरसेक्शन के अंदर भी ए इंटरसेक्शन बी, तो ये दोनों बराबर होते हैं, यानी इंटरसेक्शन क्या होता है, दोनों में कॉमन जो होते हैं, ठीक है ना। तो फिर ऐसे इसके अंदर जैसे ये चौथा वाला A intersection A equal to A, ये आपके वर्ग सम नियम कहलाएगा, आइडेम्पोटेंट रूल, ठीक है। फिर इसके अंदर एक जो बात आती है, इसका जो प्रश्न बनता है, सबसे खास बात ये डिफरेंस ऑफ सेट्स, ये कहाँ काम आता है? ये काम आता है जैसे इसने लिखा कि A minus B, A minus B का मतलब होता है ए but not B, ठीक है। और इसके अंदर इसकी ज़रूरत पड़ती है कि जब वो पूछता है एन ए माइनस बी, तो आपको ध्यान रखना है N A minus N A intersection B, ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। जो लास्ट चैप्टर है प्रायिकता वाला, ये चीज प्रायिकता में चली जाएगी प्रोबेबिलिटी के अंदर, सेम एन की जगह P A minus P A intersection B हो जाएगा प्रायिकता में। यानी ये कब काम आता है कि टी तो पसंद करते हैं लेकिन कॉफ़ी नहीं, तो ये ऐसे क्वेश्चन, ठीक है, तो ये हो जाएगा N T minus N T intersection C. तो ये इसके अंदर मेन बात थी। फिर इस पहले पार्ट के अंदर जो मेन बात आती है वो आपके पूरक समुच्चय में कोई दिक्कत ही नहीं है। एक इसके अंदर खास तौर से जो आती है बात, ये वाली बात, A union B whole dash equal to A dash intersection B dash. वास्तव में ये क्या है आपको पता होगा, ये कहलाती है आपके De Morgan theorem, De Morgan theorem, ठीक है। अब ये होती क्या है, ये होती है आपके, अ, A intersection B dash dash equal to A union B whole dash, एक तो होती है, दूसरी होती है A union B dash equal to A intersection B whole dash. अब ये काम कहाँ आता है, देखिए ये प्रमेय जो काम आती है खासतौर से सेट वाले के अलावा जब आप प्रायिकता वाले सवाल करते हो और अगर वो पूछता है कि A dash intersection B dash, तो उस कंडीशन में आप इसको डी मॉर्गन लगा करके और आप क्या बना दोगे, A union B whole dash, और ये आपके होल डैश हो जाएगा तो one minus P A union B बन जाएगा। और फिर ये जो बात आप निकालोगे, आपको मालूम है कि P A union B equal to P A plus P B minus P A intersection B, ये फॉर्मूले आपस में पूरक के रूप में आपके काम आते हैं, ठीक है। तो डी मॉर्गन थ्योरम का उपयोग अपन यहाँ करते हैं, खासतौर से इसको आपको ध्यान में रखना होगा। फिर चलते हम, बस इसके अंदर यही चीज़ें हैं, अ, यूनियन वाला मैंने बता ही दिया। हाँ, एक बात और ध्यान रखें आप, अगर तीन वाला हो, दो का तो आपने पढ़ लिया कि N A union B union C equal to N A plus N B plus N C minus N A intersection B minus N B intersection C minus N A intersection C plus N A intersection B intersection C. ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना होगा जब तीन वाली बात पूछ जाए, ठीक है। तीनों का सम है इसे, फिर आपको दो दो का इंटरसेक्शन माइनस करना, फिर आपके जिसमें सबके अंदर जो कॉमन था उसको फिर से वापस आपको प्लस कर देना है। ये आपके पहले चैप्टर के अंदर, जैसे अब ये यहाँ क्वेश्चन दिया कि 200 व्यक्ति किसी चर्म रोग से पीड़ित थे और इनमें 120 व्यक्ति रसायन सी वन, पचास सी टू, तीस व्यक्ति सी वन और सी टू, ठीक है ना। तो ये ऐसे आपको सब पता है। अब यहाँ ये पूछ क्या रहा है कि रसायन सी वन किंतु सी टू नहीं, तो यहाँ पर वास्तव में सी वन किंतु सी टू नहीं का मतलब क्या हुआ? पहली बात N C one minus C two, और ये क्या बन जाएगा N C one minus N C one intersection C two बन जाएगा, ठीक है। अच्छा, एक आपके कोई कंफ्यूजन ना हो, जैसे यूनियन का मतलब तो होता है या और इंटरसेक्शन का मतलब होता है और। अगर यू से या और इंटरसेक्शन से और दोनों मिल रहे हैं, आपसे कंफ्यूज ना हो, बस खाली ये ध्यान रखें, ठीक है। तो ये आप इसके अंदर इस, इस क्वेश्चन को इस तरीके से आप करेंगे, आपके पास में आराम से सब चीज़ें मिल जाएगी। मेन जैसे सी टू किंतु सी वन नहीं, तो जस्ट इसके अंदर उल्टा हो जाएगा ये, यहाँ सी टू तो ये उल्टा हो जाएगा C two minus C one. तो इस तरीके से आप इस तरीके कर सकते हो आप। जैसे यहाँ अथवा लिखा है सी वन अथवा सी टू, मतलब यहाँ C one union C two पूछा है, है ना, या। फिर इसके अंदर और कोई ख़ास बात नहीं बची है, आ, ये कॉमन चीज़ें हैं। आ, अब चलते हैं अपन सेकंड चैप्टर के अंदर, संबंध और फलन। संबंध फलन में आपको जो जानकारी होनी चाहिए रिलेशन फंक्शन के अंदर, वो सीधे सीधे कार्तीय गुणन होना चाहिए, कार्टेशियन प्रोडक्ट, तो वो आप जानते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। P cross Q equal to P Q such that P belongs to P और क्यू बिलोंग्स टू क्यू, ठीक है। और इसके अंदर N A equal to P और N B equal to Q, तो N A cross B equal to P हो गया। ए क्रॉस बी आपके क्या है, कार्तीय गुणनफल, कार्टेशियन प्रोडक्ट। तो कोई विशेष बात नहीं है। इसमें से आपके इसका क्वेश्चन पूछा है कि जैसे A equal to one two three, B equal to three four, C equal to four five six, तो जैसे इसमें से कौन सा सत्य होगा, इसमें से चार बातें पूछ ली है। तो जैसे पहले आप ए क्रॉस बी निकालोगे, ठीक है, वो आपको पता ही है, one three one four two three two four three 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 four, ये आ जाएगा। ऐसे ही आप ए क्रॉस सी, तो इसका इससे निकाल लें, one four one five one six, ठीक है, two four two five two six, फिर आपको इसका इंटरसेक्शन निकाल लेना है। ये क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखना ऐसे। तो ऐसे सिंपल सिंपल क्वेश्चन जो है वो आपके रॉन्ग नहीं हो, आपको ध्यान रखना होगा।
बस इसके अंदर और कोई खास बात नहीं है। फिर अपन संबंध की बात करें, रिलेशन की, तो रिलेशन में कोई विशेष बात नहीं है। जैसे ये एक तो आपको ये देख लीजिए आप, मैं ज़्यादा नहीं लूँगा। किसी समुच्चय ए से समुच्चय बी में संबंधों की कुल संख्या ए क्रॉस बी के संभव उपसमुच्चयों की संख्या के बराबर होती है। एन ए बराबर पी, एन बी बराबर क्यू, तो N A cross B equal to P Q होता है। तो ये ए से बी में संबंधों की संख्या कितनी होगी, टू पावर पी क्यू। ये क्वेश्चन दे रखा देखो ए वन टू और बी दे रखा थ्री फोर, तो ए से बी में संबंधों की संख्या पूछी है, तो आप देख लो डायरेक्ट ही इसमें क्या हो जाएगा, पी यानी कि टू, क्यू यानी कि टू, तो ये two power P into Q यानी कि टू इंटू फोर, तो ये टू पावर फोर हो जाएगा, ये अपने संबंध हो जाएगा। बाकी इसके अंदर कोई विशेष बात नहीं, आप जानते हो। एक इसके अंदर कुछ जो जनरल जो है इसके अंदर ग्राफ वगैरह दे रखे हैं, जैसे ये ग्राफ देख लो आप, ये किसका है, तत्समक फलन का है, y इक्वल टू एक्स का, जो आप जानते हैं। ये आपके कांस्टेंट फंक्शन है, और ये आपके बहुपदी जो पर जानते हो, f x equal to a zero plus a one x plus a two x square, इस तरीके से चलता है। और ये बहुपदी फंक्शन के अंदर आपके अलग अलग होंगे, जैसे ये आपके क्या हो गया, पैराबोला हो गया, x square y equal to, है ना, ये आपके अर्धघन परवलय हो गया, y इक्वल टू एक्स क्यूब, इस तरीके से। तो ये जनरल चीज़ें अपने को थोड़ी जानकारी होनी ज़रूरी है। वो क्या करता है, डायरेक्ट इस तरीके से वो पूछ लेता है जीरो वन टू इस तरीके से, और ग्राफ किस प्रकार का बनेगा वो ये आपको ध्यान रखना होगा। एक आपके ये सबसे खास बात, अब ये इसको आप ध्यान से देखें, ये f x equal to one upon x, ये एक परिमेय फलन है, ध्यान देना, ये आपके परिमेय फलन, ठीक है, f x upon g x. अब एक हुआ क्या, जैसे ये f x equal to one upon x और इसका जो ग्राफ बनता है वो आप देख लीजिए, ये इस तरीके से बनता है, ठीक है। वास्तव में ये जो कर्व है, इस कर्व को आप यूं समझे f x equal to one upon x, मतलब एक तरह से ये वाई है, तो ये x y equal to one curve हुआ, ठीक है। अभी आप इससे मैं क्वेश्चन पूछा था कि x y equal to one, x equal to e और y equal to log x से गिरे, आम, गिरा एरिया आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो ये एक्स वाई इक्वल टू ये कर्व तो ऐसा हो गया, ये देखिए आपके ये, ये डाल रखा है ये, ये अब आप देखते हो कि ऐसा करो तो हमने कहीं देखा ही नहीं, तो वो नहीं चलता। फिर एक्स इक्वल टू ई कहीं ना कहीं आपके ये हो जाएगा, क्योंकि ई की वैल्यू आपके दो और तीन के बीच में होती है, ठीक है। और फिर लॉग एक्स ये इस तरीके से चलता है, इस तरीके से। तो ये इसके अंदर आपको ये जो एरिया इसने पूछ लिया है तो आप आराम से इसको निकाल सकते हो, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। मापांक फलन आप जानते ही हो, ये वाला एफ एक्स इक्वल टू जब मोड एक्स होता, एक्स होता है, ये मोड एक्स, ठीक है ना, तो ये आपके क्या हो जाएगा, दोनों जीरो से ऊपर की तरफ चलेंगे। और ये आपको खास तौर से समझ के याद रखना पड़ेगा, f x equal to x जब x बड़ा या बराबर हो जीरो के, और जब माइनस एक्स होगा कब, जब x लेस देन जीरो होगा। इस चीज को कितनी जगह यूज किया हुआ है, तो आपको ये थीम याद रखनी, क्योंकि अवकलनीयता और संतत फलन में इसकी जरूरत पड़ती है। फिर सिग्नम फंक्शन, ये आप ध्यान से देखें कि एफ एक्स इक्वल टू ये आपका सिग्नम फंक्शन है डायग्राम, और ये बताता क्या है, जब x का मान जीरो से बड़ा होगा कुछ भी हो तो हमेशा उसकी वैल्यू वन होगी। X का मान जीरो से जीरो होगा और x का मान जीरो से छोटा है तो हमेशा y की वैल्यू माइनस वन होगी। मतलब इस सिग्नम फंक्शन का जो परिसर है वो क्या हो जाएगा, माइनस वन जीरो आर है ना रेंज, जबकि आपके डोमेन जो है वो हमेशा क्या हो जाएगा, x belongs to are, ठीक है ना। डोमेन तो आपका x belongs to are हो जाएगा और परिसर जो है यानी कि रेंज वो माइनस वन जीरो वन हो जाएगी, ठीक है। फिर महत्तम पूर्णांक फलन जो आता है ग्रेटेस्ट कॉमन इंटीजर, ये हम काफ़ी स्टडी कर चुके हैं, ठीक है। फिर भी मैं आपको बताना चाहूँगा, ये आप देखिए x equal to minus one होगा कब, जब x की वैल्यू माइनस वन और जीरो के बीच होगी, ठीक है। अब x की वैल्यू जीरो की जब ये x की वैल्यू जीरो और एक के बीच में होगी, ठीक है। ये आपको याद रखना है। अब इस चीज़ का उपयोग हमने कहाँ किया था, जैसे x इक्वल टू वन कब होगा, जब x की वैल्यू वन और दो के बीच में होगी। यानी जब अपन इंटीग्रेशन करते हैं, ध्यान से देखना, माइनस वन से वन के बीच में, तो सीधी सीधी बात हम या इसकी जगह कुछ नहीं करते हैं, माइनस वन रख लेते हैं। ये क्या होगा, ये हो जाएगा आपके माइनस वन से वन और ये माइनस वन रख लिया डी एक्स। अब आप इसका इंटीग्रेशन कर लें, कोई दिक्कत ही नहीं। तो हम ये चीज़ इसके अंदर यूज़ करते हैं, आपको इसका ध्यान रखना होगा। हम इसके बारे में काफ़ी चर्चा कर चुके हैं। फिर हम चलते हैं इसके अंदर, आप देखिए ये जो क्वेश्चन है कुछ प्रांत और परिसर निकालना, ये पांचवा वाला क्वेश्चन थोड़ा सा इसके अंदर इंपॉर्टेंट है। एक दूसरा वाला f x equal to minus mod of x या f x equal to root nine minus x square, ये मैं काफ़ी करवा चुका हूँ, तो ये आपको इसके अंदर कर लेने हैं। एक जो क्वेश्चन आता है ये वाला कि f x equal to x square plus three x plus five upon x square minus five x plus four का प्रांत यानी डोमेन ज्ञात कीजिए। तो इस केस में आपको करना क्या है, नीचे वाली हर जीरो नहीं होनी चाहिए, आप नीचे वाले का फैक्टर कर लें और फैक्टर करते ही एक्स की जो वैल्यू आती है, जैसे एक और चार आया तो रियल नंबर में से आप एक और चार को माइनस कर लें, हटा लें, रिमूव कर दें, वो आपका इसका प्रांत हो जाएगा।
एक चीज़ देखिए आप, ये f x equal to one minus x जब एक्स लेस देन जीरो और वन जब एक्स इक्वल टू जीरो और x plus one x greater than zero. ऐसे फलन को ट्रेस करना आना चाहिए। जब एक्स की वैल्यू जीरो है तो हमारे y इक्वल टू वन होगा। तो ये देख लीजिए आप सीधे सीधा ये दे रखा है x जीरो तो y इक्वल टू वन और ये यहाँ से इधर तो है ये अपने x प्लस वन पॉजिटिव और इधर हो जाएगा वन माइनस एक्स नेगेटिव इसके अंदर। फिर इसके अंदर ये आपके क्वेश्चन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ये आप ठीक से देख ले, इनमें से क्वेश्चन पूछे गए हैं। दूसरे वाले में मैं क्या, मैं डायरेक्ट वैल्यू पूछी है f one point one minus one upon one point one minus one. दूसरे वाले, तीसरा वाला क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ भी, प्रांत पूछा, नीचे वाला जीरो नहीं होना चाहिए। फिर एफ एक्स ये फोर्थ फाइव और सिक्स इसके अंदर प्रांत और परिसर निकालना, तो ये आपको इसके अंदर से ध्यान रखना होगा, ये खास तौर से मैं आपको करा चुका हूँ। अब चलते हैं हम तीसरा, देखिए इसका क्वेश्चन जो पूछा है इसने सिंपल सा पूछा है। आ, सबसे पहली बात तो इसके अंदर आती है, पहला जो तीन पॉइंट एक की जो बताती है वो आपकी आती है d pi equal to one eighty R, degree to radian में और रेडियन टू डिग्री में कन्वर्ट करना, ठीक है। ये डी मतलब डिग्री, आर मतलब रेडियन, ध्यान रखना ये आपको आना चाहिए, डिग्री से रेडियन में और रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट करना। डायरेक्ट इसका मतलब इसने एक डिग्री दे रखा था और आपको रेडियन में कन्वर्ट करना था, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा इसके अंदर, ये आपको ध्यान रखना होगा। फिर हम बात करें इसके अंदर, बस ये जनरल चीज़ें थी और जो कॉमन चीज़ें थी इसके अंदर मैं करा चुका हूँ। एक जो है आपको इसके अंदर जो डायरेक्ट क्वेश्चन है वो आपको सबको पता है, आ, लेकिन जैसे एक तो ये वाली बात, ये क्वेश्चन देखिए आप, टेन पाई बाई एट की वैल्यू क्या होगी, तो हमें निकालना आना चाहिए और कुछ वैल्यू याद भी रहनी चाहिए। टेन पाई बाई एट की value root two minus one आ रही है, जो आपको देखना है कि ये पॉजिटिव होगा और फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा और इसलिए इसकी पॉजिटिव वैल्यू होगी, आप इसको भी निकाल सकते हो। एक इसके अंदर ये क्वेश्चन देखिए, cos square x plus cos square x plus pi by three plus cos square x minus pi by three equal to k, then k की वैल्यू होगी, या डायरेक्ट वैल्यू पूछ लेगा वो, तो ये थ्री बाई टू, ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको इसको ठीक से स्टडी कर लेना है। फिर चलते हम इसके अंदर एक बात और रह गई है जो मैं बताना चाहूँगा, क्योंकि इस पर क्वेश्चन पूछे अगर आप यही अटक गए तो सब चक्कर पड़ जाएगा। हमारे पास जैसे मैं उल्टा ले लेता हूँ, प्रमेय तीन, एक तो टेन एक्स इक्वल टेन वाई होगा, तब आपको y equal to n pi plus y लेना होगा, ये फॉर्मूला याद रहे आपको। ऐसे ही इसके अंदर जो साइन वाला ले, जैसे पहली वाली, तो sine x equal to sine y, तब x equal to n pi plus minus one power n y हो जाएगा, एन बिलोंग्स टू जेड। और एक कोस वाला cos x equal to cos y, तो इसके अंदर डायरेक्ट कुछ नहीं करना, two n pi plus minus y कर देना है। ये देखिए आप two n pi plus minus y. तो ये तीन फॉर्मूले आपको ठीक से स्टडी कर लेने हैं ताकि इसके क्वेश्चन आप कर सको। ये देखिए जनरल फॉर्मूले जो है, ये फॉर्मूले आपको अच्छी तरह से याद होने चाहिए। कोट एक्स माइनस वाई का, ठीक है, ये कोस टू एक्स, ठीक है, उसके तीनों चारों sine two x tan two x sine three x cos three x tan three x, फिर ये cos x plus cos y minus y plus, ठीक है ना, cos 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 plus minus में sine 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 plus minus में, फिर ये चारों सूत्र, हालांकि मैं सब करा चुका हूँ आपको, लेकिन फिर भी आपको ये याद रखने होंगे इधर वाले, और एक पेज मैंने इधर छोड़ दिया है, ये भी आप ठीक से देख लें, ये वाला, ठीक है, जो आप जानते हैं अच्छे तरीके से, कोई विशेष बात नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपके सामने रख लेता हूँ ताकि आपको देर नहीं लगेगी समझने में। एक मैं बताना चाहूँगा कि ये देखिए आप, क्योंकि क्वेश्चन पूछा इसके अंदर कि ऐसा विश्वास किया जाता है कि त्रिकोणमिति का अध्ययन सर्वप्रथम भारत में आरंभ हुआ। आर्यभट्ट चार सौ छिहत्तर, ब्रह्मगुप्त पाँच सौ अट्ठानवे, भास्कर छह सौ, भास्कर द्वितीय ग्यारह सौ चौदह। ये आपको एक क्रम याद रखना, ये सारे भारतीय गणितज्ञ हैं और आपके भारतीय गणितज्ञ जो है वो सिलेबस में है। गणितीय आगमन वैसे आपके दे ही रखा है सिलेबस में, लेकिन इस पर क्वेश्चन सिंपल पूछा है तो कोई विशेष बात नहीं, आप ये कर लेंगे। फिर अपन चलते हैं सम्मिश्र संख्याएं। देखिए सम्मिश्र संख्याएं जो है आ, सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है और बहुत ही इजी है जो अपन कर चुके हैं। फिर भी मैं इसके अंदर आप कुछ जो जनरल चीज़ें हैं मैं वो लेना चाहूँगा। जैसे आप देखिए, ये आपको पता ही है, एक तो ये आ, हाँ बस ये आयोटा की वैल्यू दे रखी है इसके अंदर, कैसे निकालते हैं, क्यूब का क्या होगा, ठीक है ना। तो ये यहाँ जो बताना चाह रहा है मैं बता देता हूँ। जैसे आयोटा अपन जानते हैं कि आयोटा एक किसकी वैल्यू होती है माइनस रूट में, ठीक है। तो अपने को जैसे मान लो आयोटा की पावर अगर 131 है तो आपको पता है कि इसको आप थोड़ा सा कन्वर्ट कर लें, पहले आयोटा करके न फिर इसको आप 130 यानी कि पैंसठ पावर ऊपर कर दें न दो अंदर कर लें, ताकि ये माइनस आयोटा आ जाएगा। तो कोई विशेष बात नहीं है, ये आप सभी जानते हैं। जो चीज़ें इसके अंदर ज़रूरत है आपकी, जैसे ये एक कुछ कॉमन चीज़ें, एक तो ये वाली प्रॉपर्टी, एक तो जेड इनवर्स प्रतिलोम जो निकालते हैं वो आपके Z bar upon mod of Z का स्क्वायर। इसका मतलब ये हुआ कि Z Z bar equal to mod of Z square हो जाएगा, ठीक है, Z Z bar equal to, ये आपके बहुत ज़्यादा काम आया हुआ है, इसको आपको ध्यान में रखना है।
फिर हम चलें, अगर ये जेड वन जेड टू अलग अलग है, मतलब एक साथ मोड है, तो अपन इनका अलग अलग मोड भी कर सकते हैं। इसके अलावा Z one upon Z two का अगर मोड कर रखा है तो अपन इनका अलग अलग करके भी मोड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी ये सब कॉमन चीज़ें, इसमें कोई विशेष बात नहीं है। अब एक अगली बात जो आती है कि आपको ध्रुवीय रूप में बदलने की ज़रूरत बार बार पड़ेगी, ठीक है। तो वैसे तो आपको पता है, फिर भी मैं आपको बता देना चाहूँगा कि हमें ये पता हो, जनरल जो आपको जानकारी है X X dash Y Y dash, ठीक है। आपको मालूम है कि ये दोनों पॉजिटिव होते हैं, ये पॉजिटिव नेगेटिव इस तरीके से पता है। तो आपको ध्यान रखना, खास तौर से दिक्कत जो आती है वो इसमें आती है, ये थीटा और माइनस थीटा होगा और ये पाई माइनस थीटा और माइनस का पाई माइनस थीटा कर देना, ठीक है। जैसे ये दे रखा है one plus iota root three, तो आप जैसे ये तो दोनों ही पॉजिटिव, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, पॉजिटिव है तो फर्स्ट में आ जाएंगे, लेकिन जब किसी और में आते हैं तब अपने दिक्कत आती है। जैसे आपके दे रखा है ये वाला minus one minus iota root three, ठीक है। तो इसके अंदर आपके क्या है कि ये थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा, तो इस केस में आपकी जो थीटा की वैल्यू आएगी वो आपके minus one upon minus root three tan theta, तो ये प्लस हो गए, तो हमारे हिसाब से तो ये प्लस हो गया, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, इसकी वैल्यू हमारे टेन तीस हो जाएगी, यानी कि पाई बाई सिक्स, जो रॉन्ग है। हमें इसको माइनस करके पाई माइनस करना पड़ेगा इस मेथड से। और बहुत सारे मेथड अपन, लेकिन आप अगर याद रखना चाहो तो आप इससे फटाफट निकाल लोगे। तो क्या आ जाएगी, छः माइनस पाँच पाई, यानी कि माइनस का पाँच पाई बटा छः इसका जो एंगल होगा। तो ये ऐसी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ऐसे क्वेश्चन थोड़े से ध्यान में रखने हैं आपको। वैसे सम्मिश्र संख्याओं पर अपन काफ़ी काम कर चुके हैं, इसलिए मैं ज़्यादा इस पर बात नहीं करूँगा। फिर भी इसके अंदर कुछ चीज़ें ऐसी है, जैसे ये रिजल्ट देखिए आप, x plus iota y whole cube equal to u plus iota v, तो u upon x plus v upon y equal to k into x square minus y square, तो k का मान होगा, ठीक है, तो k की वैल्यू फोर होगी। ये क्वेश्चन पूछा गया। इसके अलावा एक ये कि अल्फा बीटा भिन्न भिन्न समिश्र संख्या है और बीटा का मोड वन है, तो beta minus alpha upon one minus alpha bar beta की वैल्यू मोड में क्या होगी, इसका आंसर वन है, ध्यान रखना वन, ठीक है ना, ओ एन ई। तो कोई विशेष बात नहीं, ये ऐसे क्वेश्चन आते हैं जैसे, तो आप एम की न्यूनतम पूर्णांक क्या होगा आप निकाल सकते हो, ऐसे क्वेश्चन को आपको फोकस करना है। फिर चलते हम एक डायरेक्ट इस पर प्रश्न पूछा है कि आयोटा की पावर फोर के प्लस थ्री क्या होगा, तो माइनस आयोटा ये अपन के की वैल्यू पूर्णांक रख के निकाल सकते हैं। इस पर डायरेक्ट ये डायरेक्ट ये वाले क्वेश्चन पूछा है, डायरेक्ट पूछा हुआ RPSC में है, कुछ नहीं है, लेकिन आप थोड़ा ध्यान रखेंगे तो सही हो जाएगा। अब ये बुक क्यों इंपॉर्टेंस रखती है, देखिए ये जो टॉपिक है ये कह रहा है कि ये जो ऋण यानी कि आयोटा समिश्र संख्याओं के बारे में सबसे पहले जो जानकारी दी है वो भारतीय गणितज्ञ महावीरा 850 में दी है। और ये चीज़ कहाँ इनकी बुक है, गणित सार संग्रह, ठीक है, ये आपको थोड़ा ठीक से समझ लेना है महावीरा, ठीक है। तो ये आपको याद रहना चाहिए क्योंकि आपके सिलेबस में भारतीय गणितज्ञ है, तो आपको इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लेना है। इसमें कुछ विशेष बात है नहीं, मैं काफ़ी इस पर क्वेश्चन आपको करा चुका हूँ, तो मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा इसमें, क्योंकि इसमें डायरेक्ट इसने एक्स के कौन कौन से मान है वो पूछा गया है। कैसे, ये इस तरीके का सवाल पूछा है कि जैसे x minus x square minus six, ठीक है ना, ये और इसकी वैल्यू जीरो है, तो आप ये x के क्या क्या वैल्यू होगी, तो ये आपको पता है सर असमिका वाले में, तो ज़्यादा मैं बात नहीं करूँगा। फिर हम बात करते हैं क्रमचय संचय। क्रमचय संचय के अंदर अपन ने सारी चीज़ें लगभग देख ली है, मैंने काफ़ी आपको कराया है। फिर भी मैं गणना का आधारभूत सिद्धांत, ठीक है, जो अपन जानते हैं एम इंटू एन होता है, ठीक है, एम प्रकार की घटनाएं घटती पहले, फिर एन प्रकार की घटती उसके बाद में, तो एम इंटू एन अपन वो हो जाता है। मान लो अगर बहुत सारी घटनाएं हैं तो सबका पुनरावृत्ति होने पर उनका गुणा हो जाता है। फिर इसके अंदर क्रमचय के कुछ फॉर्मूले वगैरह है जो आपको पता है, फिर भी मैं बताना चाहूँगा मैं। जैसे ये ऐसे क्वेश्चन किसी ज़माने में पूछा करते थे, one upon factorial six plus one upon factorial seven equal to x upon factorial eight, ठीक है, ये हुआ ये हुआ, तो या दस है तो इसका आंसर सौ हो जाएगा, या आठ है तो इसका आंसर सिक्सटी फोर हो जाएगा। हमें खाली फॉर्मूले पर फोकस करना है कि N P R equal to factorial N upon factorial N minus R, ये हमें जानकारी होनी चाहिए। इसके अलावा आपको पता हो कि N P N equal to factorial N होगा, इसके अलावा एन पी ज़ीरो इसकी वैल्यू वन होगी, ठीक है। फिर ये मैं इसलिए लेके आया हूँ कि एन विभिन्न वस्तुओं में से एक समय में आर वस्तुओं को लेकर बने क्रमचयों की संख्या जबकि वस्तुओं की पुनरावृत्ति की अनुमति हो, वो एन पावर आर होती है, ध्यान देना, ठीक है। कोई विशेष बात नहीं है, सब चीज़ें ये रिपीट है। फिर हम बात करें ये वाली थ्योरम, एन वस्तुओं के क्रमचयों की संख्या पी वस्तुएं समान प्रकार की और शेष भिन्न प्रकार की हो तो factorial N upon factorial P होगा। ये कैसे, जैसे वो पूछता है कि हम आपके कुछ भी ले लें, जैसे मान लो एलिफेंट ले लें, E L E P H A N T. तो इससे जो भी मतलब बनने वाले हैं, इसमें देखो जैसे रिपीट नहीं हो रहे हैं तो अपन एप्पल ले लेना यार, सबसे बढ़िया एप्पल। तो इससे क्रमचय कितने बनेंगे, तो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, तो फैक्टोरियल पाँच, और रिपीट कौन से हो रहे हैं, दो हो रहे हैं, तो फैक्टोरियल दो हो जाएगा। ये थ्योरम ये कहना चाह रही है, ठीक है। जैसे इसने ये इलाहाबाद शब्द दिया है तो इसके अंदर कुल नौ नौ अल्फ़ाबेट है, तो फैक्टोरियल नौ और नीचे चार फैक्टोरियल में और दो फैक्टोरियल में, क्यों? क्योंकि ए तो चार बार आया और एल दो बार आया। तो ये ऐसे क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हो। फिर ये क्वेश्चन थोड़े से आप ठीक से देख लें, जैसे एन की वैल्यू निकालनी है, N P five equal to बयालीस, एन पी थ्री और एन की वैल्यू चार से बड़ी होगी, तो इसको पूरा सोल्व नहीं करना है आपको, उसमें से ऑप्शन में से एन की वैल्यू यहाँ लेकर के ना इसको सेट कर लेना है, हाँ इक्वलाइज कर देना है, ठीक है। ये सारे सारे के सारे क्वेश्चन ऐसे ही आपको इनको ऐसे ही करना है, जैसे ये दे रखे हैं, ये सारे क्वेश्चन ऐसे ही होंगे। फिर संचय की बात करें तो संचय के अंदर अगर कन्फ्यूज़न हो तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि संचय में X Y Y Z Z X, ठीक है ना, टीम बनाने के तीन तरीके हैं मान लो। तो यहाँ पर इसके अंदर क्या है, सबसे खास बात है कि किसी संचय में चयनित वस्तुओं का क्रम महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। सबसे खास बात ये है, मतलब ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। मतलब इसके अंदर खास तौर से जैसे इधर रखा ना कि ये ए बी और बी ए दोनों एक ही बात है, ये अलग-अलग नहीं होंगे। अब इसके अंदर कुछ जो फॉर्मूले हैं वो देख लें आप फटाफट। एक तो जैसे एन पी आर वो equal to N C R into factorial R, अपन जानते हैं, अरे भाई ये तो फॉर्मूला अपन ने ले रखा है कितनी बार, है ना, कि जो एन सी आर होता है factorial N factorial R N minus R होता है, तो इसी से बना रखा है इसने ये, है ना। ऐसे ही एन सी एन भी वन हो जाएगा। फिर इसके अंदर जो ज़रूरी चीज़ें हैं ये देखिए, एक तो ये N C N minus R equal to N C R होगा। ध्यान देना, एन सी अगर N C R equal to ये है तो N C N minus R जो है वापस वो एन सी आर के इक्वल हो जाएगा। इस थ्योरम सूत्र ये काम आया है और इस पर काफ़ी अच्छे अच्छे सवाल पूछे गए हैं, ध्यान देना। ऐसे ही N C R plus N C R minus one equal to N plus one C R हो जाएगा। ये थोड़े से आपको फॉर्मूले ठीक से देख लेने हैं। फिर एक को खास और कहाँ रह गया, एक चीज़ रह गई थी एक्स इक्वल टू वाई वाली, मेन टर्म रह गई है ये ये वाली बात कि N C nine equal to N C eight, तो इसके अंदर ऊपर वाले दोनों बराबर है तो एन की वैल्यू इनका सम हो जाएगी, ध्यान रखना, ठीक है ना। ये आपको ध्यान रखना है, या तो आपके ये भी दोनों इक्वल होंगे, ठीक है, या फिर इनका एन इक्वल टू ये इनका सम हो जाएगा। और इसका क्वेश्चन कहाँ पूछा है, इसका द्विपद प्रमेय में इसकी ज़रूरत पड़ी है, आपको वहाँ ध्यान रखना होगा, ठीक है। फिर आप देखें एक ये इस तरीके के क्वेश्चन जो आते हैं कि इन्वोल्यूट शब्द के अक्षरों से अर्थहीन या अर्थपूर्ण प्रत्येक तीन स्वरों और दो व्यंजनों वाले कितने शब्दों की रचना की जा सकती है। तो यहाँ पर हमारे पास में सबसे पहले देखिए चार स्वर और चार व्यंजन है, तो इसने कुल क्या किया, इसने चार में से तीन का, तीन स्वरों का चयन, तो चार में से तीन फैक्टोरियल चार मतलब चार आ जाएगा, और चार में से दो तो चार से दो, तो ये चौबीस आ गया। हम इसको आंसर करके आ जाते हैं, लेकिन हमारे को ये चयन करने के बाद वापस उनको आपस में सेट करने के फैक्टोरियल पांच प्रकार होंगे, तो इसको आप फैक्टोरियल पाँच से जरूर गुणा करना नहीं भूलें। फिर चलते हम एक ये वाले क्वेश्चन जो है पूछता है कि अगेन शब्द के अक्षरों से बनने वाले अर्थपूर्ण या अर्थहीन शब्दों की संख्या ज्ञात कीजिए या कितनी होगी, ठीक है। तो अर्थपूर्ण या अर्थहीन शब्दों की संख्या आपकी कितनी हो जाएगी इसके अंदर साठ, ठीक है। और अगर इनको शब्दकोश से लिखा जाए तो पचासवां शब्द क्या होगा, वो आपके एन ए ए आई जी होगा। इस पर तो क्वेश्चन पूछा ही है, आपको अगर क्रमचय संचय करना है तो आप इस बाईसवां एग्जाम्पल है, आपको इसको ठीक से समझ लेना। फिर चलते हैं अपन द्विपद प्रमेय के अंदर, लेकिन उसके पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो कुछ हमारे भारतीय गणितज्ञ है, जैसे सुश्रुत है, इनकी पुस्तक है सुश्रुत संहिता, ठीक है। इसके अलावा ये संस्कृतविद जो है पिंगल है, ठीक है, और भास्कराचार्य है, लीलावती है। ये देखो भास्कराचार्य ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक लीलावती ये प्रश्न पूछा है। महावीर ने एनसीआर और एनपीआर पर हम अतिरिक्त भास्कराचार्य और इस पर भी उन्होंने काम किया है। तो ये कुछ खास खास चीज़ें अपने को ध्यान रखनी है जो भारतीय गणितज्ञों की है, ठीक है। बाइनोमियल के अंदर अपन कर चुके हैं, कोई विशेष बात नहीं है। बाइनोमियल को अपन ने बहुत अच्छे तरीके से काम कर लिया, तो इसलिए अब मैं इसमें ज़्यादा इस पर बात नहीं करूँगा। कुछ जनरल व्यापक पद वगैरह जो होते हैं, T R plus one equal to N C R A minus A power N minus R B R वगैरह, ठीक है। इसके अलावा वो सम और विषम वाली बात कि ए प्लस बी का अगर मध्य पद ज्ञात करना है तो अगर एन सम है तो पदों की संख्या एन प्लस वन हो जाएगी, और इसलिए मध्य पद क्या हो जाएगा N upon two plus one वा पद, ठीक है ना। तो इस तरीके से ऐसे ही अगर एन विषम है, ठीक है ना, ये आपके एन अगर विषम है तो आपके एन प्लस वन सम संख्या हो जाएगी और दो मध्य पद होंगे, कौन कौन सा, ये आपके n plus one point two हुआ और एक जस्ट इसके बाद वाला। तो ये इस तरीके से आपको खास तौर से इसके क्वेश्चन करने हैं। और इसके अंदर कुछ अगर बचता है, जैसे ये ऐसे क्वेश्चन यदि one plus a power n के प्रसार में तीन क्रमागत पदों के गुणांक एक साथ बयालीस के अनुपात में है तो एन का मान क्या होगा, इस क्वेश्चन को आपको थोड़ा सा ठीक से कर लें, ठीक है। फिर चलते हैं हम एक ये कि m का वह धनात्मक मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए one plus x power m के प्रसार में एक्स स्क्वायर का गुणांक सिक्स हो। तो ऐसे क्वेश्चन थोड़े से अपने को ठीक से देख लेना है। एक ये रिजल्ट देखिए आप, यदि one plus a power n के प्रसार में a r minus one a r और ए आर प्लस वन के गुणांक समांतर श्रेणी में है, ठीक है, तो ये सिद्ध करना कि n square minus n four n plus four r plus one plus four r square minus two equal to zero. वो कुछ नहीं करेगा, यहाँ पे इस चार की जगह लेमड़ा डाल देगा और कहेगा कि लेमड़ा की वैल्यू होगी। अब इसके अंदर खासतौर से क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए आप, nine one plus x point two minus two point x whole power four का द्विपद प्रमेय से प्रसार कीजिए। पूरा प्रसार नहीं पूछता, वो किसी का गुणांक पूछता है, ठीक है। एक तो ये, एक आपको ये पांचवा छठा क्वेश्चन देख लें, ये एक खासतौर से इंपॉर्टेंट है। फिर ये तीसरा क्वेश्चन देख लें आप, ठीक है, तीसरा है, दूसरा ये, तीसरा खासतौर से इंपॉर्टेंट है, एक्स फाइव का गुणांक ज्ञात करना है, ठीक है। तो कोई विशेष बात नहीं है, आप इसमें से इसको, इसको मैंने कैसे बताया था याद करो, इसको मैंने बताया था कि आप इसको one plus two x power six, ठीक है, और one minus x power six और वन माइनस एक्स कर दें। फिर इसको आप one plus two x minus, sorry क्षमा करें, आ, ये और one minus x power six करके और इसको आप मल्टीप्लाई कर लें, और भले ही आप दोनों को अलग-अलग खोल लें कुछ पदों तक, तो हमारा काम हो जाएगा। फिर आप इससे गुणांकों का सेट कर ले, आराम से काम हो जाएगा आपका। मैं करवा चुका हूँ इसलिए मैं पूरा क्वेश्चन वापस नहीं ले रहा हूँ। तो ये हमारे इसके अंदर फर्स्ट पार्ट जो है आपका कंप्लीट हुआ। इसके अंदर आपको ये टॉपिक्स करने हैं। अब मैं सेकंड पार्ट में घुसता हूँ, ये आपके सेकंड पार्ट। तो सेकंड पार्ट के अंदर सबसे पहला टॉपिक आता है इसके अंदर अनुक्रम। अनुक्रम पर अपन काफ़ी काम कर चुके हैं, मैं इसमें से मुख्य मुख्य चीज़ें लेते हुए आगे बढ़ जाऊंगा। देखिए, सबसे खास बात जो है सबसे इसके अंदर, जैसे ये एक तो ये चीज़ आपको कर लेनी है, समांतर माध्य जो कैसे ये खास तौर से टॉपिक कि आपको ए और बी के बीच में आ, कुछ संख्याएँ आंसर करानी ताकि वे एपी में आ जाए, ठीक है। तो ये ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में एन संख्याएँ माध्य प्रविष्ट कराने हैं, तो ये A, A one, A two, A three, A N B समांतर श्रेणी में हो जाएंगे और इसमें कुल पदों की संख्या आपके एन प्लस टू हो जाएगी। तो एन प्लस टू का पद निकाल लेना, इससे डी आ जाएगा और फिर उसके बाद में आप A one, A two, A three सब निकाल लें, ठीक है। फिर ये कुछ मानक रिजल्ट है पांचवा कि पी वा पद वन अपॉन क्यू, क्यू पद वन अपॉन पी, तो प्रथम पी क्यू पदों का योग क्या होगा, one upon two P Q plus one. ऐसे क्वेश्चन, एक तो ये क्वेश्चन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फिर एक ये वाला कि दसवां यदि की समझ नहीं समझ गए, प्रथम पी पदों का योग प्रथम क्यू पदों के योगफल के बराबर हो तो प्रथम पी प्लस क्यू पदों का योगफल कितना होगा। मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ, इसका आंसर जीरो है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन थोड़े अपने को ध्यान में रखने होंगे। फिर इसके अंदर एक क्वेश्चन ये पंद्रहवां पूछा जाता है कि A power N plus B power N upon A power N minus one plus B power N minus one, इसमें ए और बी के बीच में अगर ये समांतर माध्य हो तो एन का मान क्या होगा। या आपको क्या करना है, एन का मान जो ऑप्शन में दे रखे हैं एक जीरो माइनस वन जो भी, वो पुट करके न देख लेना कि समांतर माध्य किससे आ रहा है, या तो वो समांतर माध्य आएगा या हरात्मक माध्य आएगा या गुणोत्तर माध्य आएगा। फिर ये जीपी, जीपी के अंदर कोई विशेष बात नहीं है। ये क्वेश्चन पूछा होगा कि गुणोत्तर श्रेणी तीन, तीन बटा दो, तीन बटा चार में कितने पद लेंगे तो उनका योगफल तीन हज़ार उनसत्तर बटा पाँच सौ बारह हो जाए। तो ये कुछ नहीं, एस एन वाले में रखा और ये एन की वैल्यू निकाली, दस आ रहा इसका आंसर। फिर इसके अंदर सेम ऐसी गुणोत्तर माध्य प्रविष्ट करने का तरीका वही है, ए और बी के बीच में G one, G two, G three आपको एन गुणोत्तर माध्य प्रविष्ट कराने हैं और इससे आपके पदों की संख्या एन प्लस टू हो जाएगी और फिर इसमें आप G one, G two, G three निकाल लें, ठीक है। एक इसके अंदर ध्यान रखना, ये ए और जी, ए एरिथमेटिक मीन और जी गुणोत्तर, तो ये ए बड़ा होगा या बराबर होगा जी की, ये थोड़ा आपको ध्यान में रखना होगा। ऐसे ही जैसे ये क्वेश्चन हुआ है ना, तो ये ऐसे क्वेश्चन खास तौर से अपने को देख लें। सत्ताईसवां क्वेश्चन, ज़्यादा इसके अंदर कुछ नहीं है। फिर ये तीनों सूत्र आपको पता होने चाहिए, ये सिग्मा एन का, सिग्मा एन स्क्वायर का और सिग्मा एन क्यूब का, ये सिग्मा एन का, ठीक है, ये सिग्मा एन स्क्वायर का और ये आपके सिग्मा एन क्यूब का जो आपको पता है, कोई विशेष बात नहीं, N into N plus one whole square upon four का हो, कुछ भी कहो। फिर इसके अंदर एक क्वेश्चन ये आपको ध्यान रखना है, one upon one plus one into two plus one upon two into three plus one upon three into four, ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसमें एन पदों का योगफल कितना होगा। तो आपको इसके अंदर क्या है कि आप पहले इसको सेट करना पड़ेगा, one upon N into N plus one में कन्वर्ट करो और उसके बाद में इसको पार्शियल फ्रैक्शन से one upon N plus one upon N plus one करो, या शायद माइनस वन हो जाएगा, तो इसका आंसर आएगा वो N upon N plus one आएगा।
एन पदों का योगफल। ये क्वेश्चन पूछा गया इसलिए मैंने इसको ले लिया है। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर बाईसवा है, ठीक है। तो ये ए बी सी अगर जी पी में है तो A power one upon X, B power one upon Y, C power one upon Z, तो सिद्ध कीजिए कि एक्स वाई जेड समांतर श्रेणी में है। तो ये ए पी जी पी के क्वेश्चन जो भी अपन ने कर, कर रखे हैं, आप कर सकते हैं, कोई विशेष बात नहीं। एक ही बीसवां क्वेश्चन जरूर देख लें यार आप। यदि ए बी सी समांतर श्रेणी में है, B C D G P में है तो वन और one upon C, one upon D, one upon E A P में है तो ए सी ई जी पी में होंगे। प्रश्न वो यहाँ से पूछेगा एक तो, और एक पूछेगा ये वाला पच्चीसवां क्वेश्चन जो मैं करवा चुका हूँ, आप देख लेना। फिर एक ये सातवां क्वेश्चन कि X Y belongs to N, F X plus Y equal to F X dot F Y, तो एफ वन तीन है तो sigma F X equal to एक सौ बीस है और एन का मान क्या होगा, ठीक है। फिर ऐसे ही तीसरा क्वेश्चन, ठीक है, N two N three N और S one S two S three इनकी अगर योगफल है तो S three equal to lambda into S two minus S one, lambda का मान क्या होगा, वो इस तरीके से यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। बाकी इसके अंदर सारे फॉर्मूले वगैरह आपको पता है। सरल रेखाएँ, देखिए सरल रेखाओं के अंदर अपन ने काफ़ी किया है काम, ठीक है। एक तो वो अपने प्रश्न बनाता है ये वाला, दो रेखाओं के बीच का कोण, ठीक है, तो रेखाओं के बीच का कोण ही हो जाएगा, अपने को पता ही है, ये अपन जानते हैं, tan theta equal to M two minus M one upon one plus M one M two. ये आपको थोड़ा दो स्थितियाँ होती है इसके अंदर, धनात्मक ऋणात्मक वाली, जो अपन कर चुके हैं, पर इसको ध्यान में रखना आपको, ठीक है। फिर चलते हैं हम ये तीन बिंदुओं की संरेखता, इस पर प्रश्न पूछा इसने, तो इसमें कॉन्सेप्ट क्या लगाएंगे आप, आपके पास ए बी सी तीन बिंदु दे रखे हैं, तो आप इसमें ए बी का ढाल बराबर बी सी का ढाल करके और आप वो रिलेशन निकाल सकते हैं। इस पर क्वेश्चन पूछा है, आप भूल नहीं जाएं। ये, ये वाला पूछा क्वेश्चन तेरहवा वाला, ठीक है, डायरेक्ट आपको संरेख वाला है तो इससे इस करना आपको। फिर इसके अलग अलग रूप है, ढाल रूप, ढाल अंतःकरण रूप, लंब रूप, जो अपन कर चुके हैं, इसमें कोई विशेष बात नहीं। आ, फिर चलते हम ये वाली बात कि P से किसी रेखा पर लंब दूरी d equal to A X one plus B Y one plus C upon root A square plus B square, ये अपने को पता होना चाहिए। अच्छा, एक ये प्रश्न अक्सर पूछा जाता है कि x minus दो वाई प्लस तीन इक्वल टू जीरो पर लंब और बिंदु वन माइनस टू से जाने वाली रेखा का समीकरण। हम इसके बारे में काफ़ी अच्छा, अ, काम कर चुके हैं।
इस, इसको कैसे करते हैं, मैंने आपको बता रखा कि जब ऐसा क्वेश्चन आए और जब ये जैसे सत्रहवा है, ये इस रेखा के लंब की बात कर रहा, ठीक है, जब लंब की बात करें तब आपको इन दोनों के गुणांक बदल लेने हैं। कैसे, दो एक्स कर देना और वाई का गुणांक एक कर देना और बीच में जो चिन्ह माइनस है आप प्लस कर देना और प्लस थ्री की जगह लेमड़ा इक्वल टू ज़ीरो कर देना। अब आपको इसको इस बिंदु से गुजार देना, ठीक है ना, ये आपके इससे वन माइनस टू से, तो इससे आपके लेमड़ा आ जाएगा, ये लेमड़ा यहाँ पुट कर दो तो ये आपके लंब रेखा का समीकरण आ जाएगा। और अगर ये समांतर की बात करें तो अपन जानते हैं आपको कुछ नहीं करना, माइनस टू वाई और अब की बार प्लस इसकी जगह म्यू कर देना या लेमड़ा कर देना बराबर जीरो, फिर बिंदु गुजार देना, इससे म्यू आ जाएगा, या म्यू पुट कर देना, ये आपके आंसर। फिर चलते हम, तो ये कुछ रिजल्ट है जो ध्यान रखने होंगे। जैसे एक चौदवा कि बिंदु माइनस वन, बिंदु माइनस वन थ्री से रेखा तीन एक्स माइनस चार वाई माइनस सोलह बराबर जीरो पर डाले गए लंब के पाद के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। अब लंब के पाद के निर्देशांक आप कैसे ज्ञात करेंगे? ये आपकी एक रेखा है जिसका समीकरण आपके पास दे रखा है क्या, तीन एक्स माइनस चार वाई माइनस सोलह, ठीक है, तीन एक्स माइनस चार वाई माइनस सोलह बराबर जीरो, ये दे रखा ना। हाँ, अब कोई बिंदु P आपके दे रखा है suppose minus one three, minus one three, यहाँ से इस पर आपको लंब पाद के कोऑर्डिनेट निकालने हैं जो आपके एच के हो जाएंगे। आप पहले इस, इसको आप कुछ नाम दे दे क्यों, और इससे लंब रेखा का समीकरण निकाल लें, अभी बताया विशेष, फिर उसमें लेमड़ा की जगह आप उसमें ये value minus one three put कर दें और इससे आपके लेमड़ा आ जाएगा। फिर दोनों रेखाओं का आप इस रेखा का समीकरण आ गया और ये आपके एल, ये भी रेखा आ गई, इन दोनों का प्रच्छेद बिंदु निकाल लेना, आंसर आ जाएंगे। ये एक सोलहवां क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप ठीक से स्टडी कर लें। अठारहवां भी इंपॉर्टेंट है, आप ठीक से स्टडी कर लें। फिर ये बीसवां क्वेश्चन, आप ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया है कि अगर ये कौन करंट है तो क्या करोगे, दो को हल करके नहीं तीसरे में वैल्यू पुट कर दो तो के का मान आ जाएगा, ठीक है। एक ये बहुत अच्छा क्वेश्चन देखो आप, पी फोर वन से रेखा four x minus y equal zero की दूरी रेखा के अनुदिश ज्ञात कीजिए जो धन एक्स अक्ष से 135 डिग्री का कोण बनाती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा हुआ क्वेश्चन है, ध्यान रखना, यही डायरेक्ट पूछा ये, ठीक है। तो इसके अंदर क्या करना है, ये आपके क्लियर दे रखा है, इसका ढाल निकालो पहले तो 135, तो ये आ जाएगा आपके पास माइनस वन, फिर आपको इस वन फोर से जाने वाली रेखा का समीकरण निकाल लेना है, ठीक है, एम आ गया। अब आपको इस रेखा के इससे दूरी निकाल लेनी है, कोऑर्डिनेट निकाल के इंटरसेक्टिंग पॉइंट निकाल लो आप, तो ये पी क्यू की दूरी आ जाएगी तीन रूट दो। फिर ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, एक ये और एक ये, मिरर मान करके न इसका पी निकालना मैं आपको करा चुका हूँ, आपको ये क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। प्रतिबिंब इमेज ज्ञात करना, ठीक है, पी वन टू ए, तो इसका क्यू एच के कैसे निकालते हैं मैं आपको करा चुका हूँ, इसको आपको नहीं छोड़ना है। दे रखा ये बिंदु के लिए रेखा को दर्पण मानते हो तीन आठ का आपको x plus three y equal to seven में प्रतिबिंब ज्ञात करना है, तो ये ऐसे ही इसको ज्ञात करेंगे, सेम वही तरीका आपके, ठीक है। ये उसमें कुछ जैसे तेईसवां क्वेश्चन है, ये ऐसे क्वेश्चन थोड़े इंपॉर्टेंस रखते हैं, तो आपको इनको थोड़ा सा स्टडी कर लेना ठीक से। जैसे ये हुआ, ये हुआ, है ना, और ये हुआ, ये ऐसे क्वेश्चन थोड़े आपको ठीक से स्टडी कर लेने हैं। ये आपके फिर शंकु परिच्छेद की बात करें तो इसके अंदर वृत्त, दीर्घवृत्त, परवलय और अतिपरवलय, इसके लिए ई का मान एक, एक से कम, ठीक है, मतलब ई का मान जीरो पर वृत्त के लिए, या एक से कम, या एक परवलय में और अतिपरवलय में आपके ई का मान ई से बड़ा होता, मतलब एक से बड़ा होता है। तो ये कॉमन चीज़ें हैं, कोई विशेष बात नहीं, ठीक है। वृत्त के क्वेश्चन आप काफ़ी कर चुके हैं, परवलय, परवलय के भी अपन ने किए हैं, नाभिलंब जीवा वगैरह, थोड़ा सा इसके बारे में जनरल जानकारी अपने को होनी चाहिए ताकि अपन आराम से कर सकें। फिर ये दीर्घवृत्त, तो दीर्घवृत्त के दो तरीके हैं अपने को पता है, एक तो ये वाला जिसका अक्ष वाई अक्ष हो और एक ये वाला जिसका अक्ष एक्स अक्ष हो, ठीक है। उत्केंद्रता वगैरह सब इसके बारे में अपन कर चुके हैं, इसलिए मैं ज़्यादा इस पर बात नहीं करूँगा, मैं डिटेल इसके बारे में आपको करा चुका हूँ और इसमें से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया ये वाला, ये आपके दीर्घवृत्त का ये वाला और एक ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है, अलग-अलग जगह डायरेक्ट वो एग्जाम्पल ले रहा है ये वाला, ये क्वेश्चन पूछा है 2019 के अंदर, इसको थोड़ा ठीक से करना, तरीका सबका सेम मैं करा चुका हूँ, कोई विशेष बात नहीं है, लेकिन आपको बस आ जाए काम करने का तरीका। अब ये क्वेश्चन अगर आप छोड़ देते हैं, ठीक से नहीं करते हैं, तो हमारे लिए बहुत ही नुकसान वाली बात है। आपको इनको ज़रूर करके जाना चाहिए, इनमें से वो एक क्वेश्चन हमेशा पूछ रहा है, चाहे अतिपरवलय हो चाहे परवलय हो, दोनों की बात करें हम, ठीक है। समकोणीय अतिपरवलय अपन जानते हैं ए इक्वल टू बी होता है, जिसकी उत्केंद्रता रूट टू होती है, हम निकाल चुके हैं। और ये आपके इसका संयुग्मी अतिपरवलय होता है जो आपको पता ही है। नाभिलंब जीवा सारे अपन नहीं किए हैं।
एक ये वाला क्वेश्चन जो पूछा गया है, थोड़ा ध्यान से, एक परवलयाकार परावर्तक की नाभि इसके शीर्ष के अंदर से पाँच सेमी की दूरी पर है। मैंने ये क्वेश्चन करवा रखा, आपको ध्यान रखना पूरी तरह से और इसको ठीक से आपको समझ लेना है। ये ए भी पूछा इसने एक तरह से नाभिलंब की लंबाई जो होती है ना, मतलब वही दिख रही है इसके और कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। काम तो आप इसको कर सकते हो, मैंने इसको करा रखा है, ज़्यादा मैं टाइम नहीं दूंगा इसके लिए। एक ये आठवां क्वेश्चन, ये भी आपको ठीक से कर लेना है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। फिर थ्री डायमेंशन वाला पोर्शन जो है, इसके अंदर अपने को जनरल जानकारी वाई जेड तल, एक्स वाई तल तल है, वाई जेड तल है या एक्स जेड तल है, इसके बारे में। बाकी इसमें ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है, इसमें से कुछ लिया नहीं है इसने। ये इस तरीके से क्वेश्चन थोड़े भले करो तो देख लेना ये कि बिंदु चार आठ दस और छः दस माइनस आठ को मिलाने वाले रेखाखंड वाई जेड तल द्वारा जिस अनुपात में विभक्त होता है, तो आपको क्या करना है, मान लो पी एक्स वाई जेड से बांट रहा हो तो ये आपको वो फॉर्मूला लगा देना है इसके अंदर बारह इक्कीस बारह वाला, मैंने अभी बता रखा आपको दसवीं का जो बताया ना वीडियो, उसके अंदर आप इनमें से कोई सा भी एक आप ले लो, उसको जीरो कर दो, मतलब वाई जेड तल है तो एक्स जीरो होगा, ठीक है, तो ये एक्स जीरो इसने कर रखा ही है, इससे के की वैल्यू आ गई। तो ये ऐसे क्वेश्चन थोड़े से आपको देख लेना है, बाकी इसमें कुछ नहीं है। अच्छा, अवकलन वाला टॉपिक है, मैं इसको टच नहीं करूँगा क्योंकि इसके बारे में आपने खूब स्टडी कर रखी है और जितना मैटर इस बुक में है उससे कई गुना आपने इसमें कर रखा, इसलिए मैं नहीं लूँगा। ये टॉपिक आपके है नहीं। हाँ, एक ये आपके, हाँ, एक तो जैसे सांख्यिकी वाला पोर्शन है, आ, इसके अंदर एक तो आपको परिसर कैसे निकालते हैं वो आपको पता हो, मतलब मैक्सिमम वैल्यू में से मिनिमम जो आंकड़ा है उसका डिफरेंस निकाल लें आप। माध्य विचलन इसके अंदर वो कुछ भी पूछ सकता है, माध्य विचलन का क्वेश्चन पूछता है, ध्यान रखना। एक तो माध्य विचलन वाला देखना, और इसके अंदर जो क्वेश्चन पूछता है वो खास तौर से मैं इसकी विविध के अंदर जाना चाहूँगा एक तो, और एक जो ये सीवी, ये वाली coefficient of variation CV, CV equal to sigma upon X bar होता है। सिग्मा अपने क्या है, मानक विचलन, सिग्मा स्क्वायर प्रसरण है, कोई विशेष बात नहीं है, ये आपको जान जानते ही हो आप, है ना। सिग्मा स्क्वायर जो है ये प्रसरण है और सिग्मा जो है आपके माध्य विचलन है ये। तो ये सिग्मा आपको निकालना आता है, कोई विशेष बात नहीं है।
मैं बात करना चाहूँगा ये ऐसे क्वेश्चन में कि दो वेतनों का विचलन 60, विचलन गुणांक 60 और 70 है, उनके मानक विचलन 21 और 16 है, तो माध्य क्या है। तो अभी हमने सूत्र काम में लिया C V equal to sigma one sigma upon X वाला, इससे अपन दोनों का निकाल करके और आंसर निकाल सकते हैं। मैं कहना चाहूँगा आपको, ये देखिए ये वाला कि 20 प्रेक्षणों प्रेक्षणों का प्रसरण 5 है। ये क्वेश्चन आप प्रिपेयर कर लें। यदि प्रत्येक प्रेक्षण को 2 से गुणा किया जाए तो प्राप्त प्रेक्षणों का प्रसरण ज्ञात कीजिए। पूरा लंबा चौड़ा कर रखा है, लेकिन कुछ नहीं करना आपको। इस क्वेश्चन को करना कैसे है, पाठक ध्यान दे। यदि प्रत्येक प्रेक्षण को के से गुणा किया जाए तो नए प्रेक्षणों का प्रसरण पूर्व प्रसरण का के स्क्वायर गुणा हो जाता है। कितना? के स्क्वायर गुणा। ये आपको ध्यान में रखना। तो कैसे करोगे? अगर प्रसरण पहले वाला 5 है और प्रत्येक प्रेक्षण को 2 से गुणा किया है तो आपको 2 स्क्वायर से इसको गुणा कर दो। ये देखिए आप 5 का 2 स्क्वायर से गुणा किया तो 20 आंसर आ रहा है। एक तो ये ध्यान रखना। लेकिन 18वां एग्जाम्पल, यदि प्रत्येक प्रेक्षण x one x two x N को ए से बढ़ाया जाए, मतलब सीधी सीधी बात है अगर ए जोड़ा जाए या घटाया जाए तो प्रसरण अपरिवर्तित रहेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसके अंदर। और एक ये वाले क्वेश्चन के 5 प्रेक्षणों का माध्य 4.4 है, उनका प्रसरण 8.24 है, 3 प्रेक्षण 1 2 6 हैं, तो अन्य 2 ज्ञात कीजिए। एक वो ऐसा सवाल भी पूछता है, एक तो ये, और एक इसके अंदर कुछ गलत प्रेक्षण आ जाए, जैसे ये वाला कि एक विद्यार्थी ने 100 प्रेक्षणों का माध्य 40 और मानक विचलन 5.1 ज्ञात किया, जबकि गलती से प्रेक्षण 40 और के स्थान पर 50 ले लिया, तो सही माध्य, तो आपको क्या करना है कि जो 40 के स्थान पर ले लिया तो 50 को तो माइनस करना है, नहीं 40 को जोड़ना है। अब ये दो बार काम, एक बार तो 50 माइनस होंगे, नहीं 40 जुड़ेंगे, कब? जब एक्स बार निकालोगे, ठीक है। और दूसरी बार में इनके स्क्वायर जोड़ेंगे और घटेंगे। ये देखिए आप, ये जब माध्य निकालना है उस समय 50 तो माइनस करना का 40 जोड़ रखा और फिर सही माध्य निकाल लिया ये उसी तरीके से, ठीक है ना ये। और दूसरी बार में इनको ये जो किया इसने, ये देखो जब अपन माध्य विचलन निकालते हैं, मानक विचलन, तो ये 50 स्क्वायर तो घटाया और 40 स्क्वायर जोड़ दिया। ये अपने को तरीका आना चाहिए, बाकी इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है। ये ऐसे 3-4 क्वेश्चन बहुत सारे और भी हैं जो आपको दे रखे हैं, इसके अंदर भी अगर आप प्रैक्टिस के लिए करना चाहें तो। और ये इसके अंदर मानक जो सूत्र हैं सारे एमडी और इसके, तो आप इनको ठीक से देख लें, समझ लें विचलन गुणांक तक, ताकि आपको एग्ज़ाम में एक जनरल एग्ज़ाम से जस्ट पहले आपको रिवाइज करने में दिक्कत नहीं हो।
फिर आता है प्रायिकता। देखिए प्रायिकता के अंदर जो मेन पार्ट है वो मैं सब करा चुका हूँ, अपन ने काफ़ी अच्छे अच्छे काम कर लिए हैं, लेकिन इसके अंदर कुछ जो डेफिनेशंस है, जैसे इसने कहा कि सरल घटना। सरल घटना क्या होती है? सरल घटना का मतलब ये होता है कि जिसमें केवल कोई भी, उसमें केवल एक ही प्रतिदर्श बिंदु हो तो वो सरल घटना होती है। जैसे ये ई वन एक सरल घटना है, ये देखिए क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक ही प्रतिदर्श है। ई टू भी सरल घटना है, एक ही प्रतिदर्श है, ई टू भी, ई थ्री, ई फोर सब एक। फिर मिश्रित घटना जिसके अंदर एक से अधिक प्रतिदर्श बिंदु हो। फिर इसके अंदर पूरक घटना आप जानते हैं, हाँ। और एक इसके अंदर आपको जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये याद रखनी है, सबसे खास बात, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट, जिसमें आपको ये पता होना चाहिए कि ए इंटरसेक्शन बी होता है फाई, इसके लिए शर्त ये है, पहली शर्त। दूसरी शर्त, इसकी जो प्रायिकता होगी वो ज़ीरो हो जाएगी, ये आपको ध्यान रखना होगा इसके अंदर, ठीक है। और मैं जो डी मॉर्गन बताना चाह रहा था वो डी मॉर्गन यही काम आ रही है इसके अंदर, ठीक है। एक निशेष घटनाएं क्या होती? निशेष घटनाएं का मतलब होती है कि किसी एक सैंपल के लिए आ, सभी घटनाओं का यूनियन करें तो वापस वो सैंपल स्पेस आ जाए, ये निशेष घटना है। तो ये आपको इसके अंदर ध्यान रखना होगा बस, और इसके अंदर कुछ नहीं है, ठीक है। अब इसके अंदर जैसे मैंने शुरुआत में जो मैं बताना चाह रहा था आपको कि जैसे ये पूछा इसने इसके अंदर कि पी ई या एफ और पी ई नहीं एफ नहीं, ठीक है। तो ये पी ई नहीं एफ नहीं का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ है, इसने कहा कि पी ई नहीं डैश और लग रहा है, मतलब या इसकी जगह ये चलो ऊपर ले लो और, तो ये इंटरसेक्शन एफ भी नहीं, तो हम इसको डी मॉर्गन से यूज़ करेंगे, P E union F whole dash नहीं, फिर हम इसको one minus P E union F कर देंगे। और अब आपको पता है कि वन माइनस और ये पी ई यूनियन एफ क्या होता है, P E plus P F minus P E intersection F. बस ये इस, ये क्वेश्चन यहाँ पे काम आएंगे, ठीक है। और ये जो चीज़ें हैं आपके, जैसे ये ऐसे क्वेश्चन दे रखे हैं ये लास्ट में, है ना, तो ये यहाँ इसमें काम आएंगे। यहाँ कह रहा कि देखो या एनसीसी या एनएसएस को चुना है, ना तो एनसीसी ना ही एनएसएस। ये देखिए यहाँ लग रही डी मॉर्गन, मतलब एनसीसी भी नहीं और एनएसएस भी नहीं, ये एनसीसी भी नहीं इंटरसेक्शन और एनएसएस भी नहीं। तो इसको आपको ऐसे डी मॉर्गन कन्वर्ट करना और उसके बाद में आप इसको कर लेना है। एक पूछा एनएसएस को तो सेलेक्ट किया है लेकिन एनसीसी को नहीं, मतलब इसने पूछा है प्रायिकता of N S S S इसमें माइनस एनसीसी कह रहा है। तो इसके लिए क्या बताया मैंने, N S S minus P N S S intersection N N C C, ये मैंने आपको बताया पहले चैप्टर के अंदर, हाँ, समुच्चय वाले में, ठीक है ना। तो ये आपको इसके अंदर ध्यान रखना है। बाकी इसके अंदर कोई विशेष क्वेश्चन है नहीं, हाँ मैं खाली ये ज़रूरी चीज़ें थी जो मैंने आपको बता दी है, इनको आपको ठीक से कर लेना है। बस ये हमारी दोनों बुक का एक सार आपको मैंने बता दिया है, कहाँ कहाँ से आपको क्या क्या पढ़ना है और क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। जो ये दोनों भी एनसीईआरटी की जो बुक चल रही है, इन बुक्स को मैंने लिया है और आपके सामने समराइज़ करने की कोशिश की है। तो मेरे हिसाब से आपको ये चीज़ें आज का जो है हर एक का जो कंटेंट है वो अच्छा लगा होगा। आप इसको ज़रूर देखें, समझें और इसका पूरा फ़ायदा लें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक ज़रूर कर लें और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करें। साथ ही CMPC जो यूट्यूब चैनल है आप उसको भी सब्सक्राइब कर लें और आपकी आगामी आने वाली जो एग्ज़ाम है RPSC उसके लिए आपको मतलब मस्ट उसका वेलकम पहली बात तो उस एग्ज़ाम का, और उसके बाद में आपके लिए बेस्ट विशेष शुभकामनाएं। धन्यवाद।